दोस्तों, pathaan फिल्म और उसके गाने बेशरम रंग ने तीन बड़े रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं। पहला रिकॉर्ड फिल्म के गाने बेशरम रंग ने ताबड़तोड़ व्यूज बटोर कर बनाया है। दूसरा रिकॉर्ड shahrukh khan के signature pose से बना है और तीसरा रिकॉर्ड deepika padukone ने कुछ ऐसा करके बना लिया है जो आज से पहले किसी भी इंडियन ने नहीं किया था। दोस्तों, pathaan फिल्म और उसके गाने बेशरम रंग को लेकर जो बवाल अभी तक सिर्फ सोशल मीडिया पर चल रहा था वो अब संसद भवन तक पहुंच गया है। अब deepika padukone की बिकनी के रंग पर डिस्कशन पार्लियामेंट हाउस में होने लगा है। लेकिन इन तमाम कंट्रोवर्सी को परे रखते हुए shahrukh khan ने तीन बड़े रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिए हैं। shahrukh khan ने यह साबित कर दिया है कि हेटर्स हेट फैलाते रहेंगे, लेकिन उससे उन्हें और उनकी पूरी टीम को कोई फर्क नहीं पड़ता। इधर हेटर्स और बॉयकॉट गैंग हाय हाय करते और माथा पीटते रह गए और उधर shahrukh khan ने बड़े रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिए। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए फट से विस्तार से जान लेते हैं कि shahrukh khan ने कौन से नए और बड़े रिकॉर्ड्स अपने नाम किए हैं। पहला रिकॉर्ड है shahrukh khan की फिल्म pathaan के गाने बेशरम रंग को 100 मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने देखा और सुना है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ठीक सुना आपने। pathaan के गाने बेशरम रंग पर मोर देन 100 मिलियन व्यूज हैं। गाना रिलीज होने के 6 दिनों में ही इस पर 100 मिलियन व्यूज चले गए थे और अब ये काउंटिंग डे बाय डे बढ़ती जा रही है। दीपिका के बोल्ड अवतार और shahrukh khan के डैशिंग लुक का जादू फैंस पर आखिरकार चल ही गया है। तभी तो इतनी कंट्रोवर्सी के बाद भी इस गाने पर इतने ज्यादा व्यूज चले गए हैं जो किसी रिकॉर्ड से कम नहीं है। यशराज फिल्म ने भी अपने ऑफिशियल ट्विटर पेज से इस बात की जानकारी दी है। यशराज फिल्म्स ने अपने ऑफिशियल पेज पर deepika padukone का एक वीडियो शेयर करते हुए बताया है कि बेशरम रंग गाने पर 100 प्लस मिलियन व्यूज आ चुके हैं। आगे इस पेज के जरिए जानकारी दी गई है कि यशराज फिल्म्स के 50 साल पूरे होने पर 25 जनवरी को अपने नजदीकी थिएटर्स में pathaan देखिए और एंजॉय कीजिए। दोस्तों, फीफा वर्ल्ड कप इवेंट के दौरान फुटबॉलर वेन रूनी के साथ एसआरके ने अपना signature pose करके दूसरा रिकॉर्ड अपने नाम किया है। shahrukh khan और deepika padukone अपनी फिल्म pathaan के लिए कतर में हुए फीफा वर्ल्ड कप इवेंट में पहुंचे थे, जहां अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच फाइनल मैच होने से पहले उन्होंने अपनी फिल्म pathaan का जोरदार प्रमोशन भी किया और साथ ही फुटबॉलर वेन रूनी के साथ पोज भी किया, जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रही हैं। वेन रूनी एसआरके की फिल्म डीडीएलजे का आइकॉनिक पोज करते हुए दिखाई दिए, जिसे shahrukh khan का signature pose भी कहा जाता है। एसआरके ने वेन रूनी से फिल्म pathaan को लेकर भी बात की और बताया कि आखिरकार pathaan है क्या चीज। तीसरा रिकॉर्ड दीपिका ने फीफा वर्ल्ड की ट्रॉफी से पर्दा हटाकर बनाया है। फीफा वर्ल्ड कप इवेंट में फिल्म का प्रमोशन करने पहुंची deepika padukone को ट्रॉफी को लॉन्च करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और ऐसा करके दीपिका पहली भारतीय बन गई हैं जिन्होंने फीफा की ट्रॉफी को लॉन्च किया है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने विनिंग टीम को भी ट्रॉफी सौंपी।
इनकी तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल रही हैं, जो हेटर्स के दिलों में चिंगारी छोड़ने का काम कर रही हैं। ट्रॉफी के साथ खड़ी Deepika Padukone ने अपने क्लासी लुक से सबका अटेंशन अपनी तरफ ग्रैब कर लिया है। ब्लैक कलर की बूट ड्रेस और ब्राउन जैकेट में Deepika Padukone किसी डीवा से कम नहीं लग रही हैं। ऐसे में उनकी तस्वीरें हेटर्स और बॉयकॉट गैंग के दिलों में चिंगारी का काम बखूबी कर रही है। उनकी तस्वीरों को देखकर जलने वालों की और भी ज्यादा जलने लगी है। Deepika Padukone और shahrukh khan को अपनी फिल्म की कहानी और फैंस पर पूरा भरोसा है और वो अपने इसी भरोसे के साथ फिल्म के रिलीजिंग डेट का इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों बता दें कि यशराज फिल्म्स अपने 50 साल पूरे करने की खुशी पर इस फिल्म को सिनेमाघरों में 25 जनवरी को रिलीज कर रहा है। दोस्तों pathaan फिल्म को लेकर चल रही कंट्रोवर्सी पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, ये हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही हमारा वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।